Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood and आज इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं नॉर्थ ईस्ट स्लेट पेपर वन का एक बहुत ही ज़्यादा important and most repeated topic जिसका नाम है Factors Affecting Teaching. सो, आप सभी को पता है कि टीचिंग लर्निंग प्रोसेस में बहुत से फैक्टर्स ऐसे होते हैं जिसकी वजह से एक टीचिंग इफेक्ट होती है एंड अगर टीचिंग इफेक्ट होगी तो उसकी वजह से लर्नर्स को भी समझने में दिक्कत होती है। तो आज इस वीडियो में वही सारे इफेक्ट्स, वही सारे फैक्टर्स हम डिस्कस करने वाले हैं जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
इसी के साथ students north east SLET exam का पेपर वन जो कि कॉमन एंड कंपलसरी पेपर होता है सभी स्टूडेंट्स के लिए, इसकी प्रिपरेशन का एक न्यू एंड फ्रेश बैच हमने लॉन्च किया है जिसमें पेपर वन का कंप्लीट कोर्स हम आपको कवर कराएंगे। एग्जाम से पहले हर एक यूनिट आपकी कवर हो जाएगी, साथ ही एक से दो बार फुल सिलेबस रिविजन की भी हम आपको गारंटी देते हैं। सो इस न्यू बैच में हम आपको देंगे full syllabus notes, full syllabus video lectures, sixty plus mock test जिसमें से कि एज इट इज क्वेश्चंस आते हैं, previous year questions with solution and two thousand plus MCQ PDF जिसमें कि most repeated and most expected questions को हमने कवर किया है एंड ये आपकी फाइनल प्रिपरेशन में बहुत मदद करेगा। सो इस बैच को जरूर ज्वाइन कीजिएगा। इसके लिए स्क्रीन पर ये जो दो नंबर्स आपको नजर आ रहे हैं, किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो एंड इसके लिए आपको अभी फ्लैट ट्वेंटी परसेंट ऑफ हम दे रहे हैं, यानी कि सिर्फ दो हजार रुपए आपको इस कंप्लीट कोर्स के लिए पे करने होंगे एंड इस कोर्स को आप लोग लगातार वन ईयर तक यूज कर सकते हो। तो हंड्रेड परसेंट गारंटीड सिलेक्शन कोर्स है। एंड स्टूडेंट्स अगर फीस पे करने से पहले आप चाहते हो डेमो लेक्चर्स, डेमो नोट्स देखना, तो उसके लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कीजिए, वहां पे हमारे ऐप Global Online का लिंक है। ऐप डाउनलोड करने के बाद आपको मोबाइल नंबर से लॉगिन करना होगा, देन जाओगे डायरेक्टली स्टोर सेक्शन पे। स्टोर सेक्शन पे आपको सर्च बार में जाने के बाद यहाँ पे लिखना है ne slet। आपके सामने कोर्स आ जाएगा। इस कोर्स का ओवरव्यू आप देख सकते हो जो कि ऑलरेडी भी मैं आपके साथ डिस्कस कर चुकी हूँ। इसकी ड्यूरेशन आप देख सकते हो। देन आपको जाना है कंटेंट सेक्शन पे, जहां पे यूनिट वाइज आपको सेपरेट फोल्डर्स मिल जाएंगे एंड हर एक फोल्डर में फ्री कंटेंट अवेलेबल है जो कि डेमो की तरह आप लोग देख सकते हो, या फिर डायरेक्टली स्क्रीन पर दिए गए किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से आप लोग कांटेक्ट करके डेमो लेक्चर्स और डेमो नोट्स हमारे देख सकते हो। इसी के साथ स्टूडेंट्स अब बात करते हैं ne slet paper 2 के बारे में। तो आप सभी को पता होगा कि ये हमारा सब्जेक्ट रिलेटेड पेपर होता है जो कि ऑलरेडी हमने पोस्ट ग्रेजुएशन में पढ़ा हुआ है। सो ne slet exam में किस लेवल के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं उन चीजों को ध्यान में रखते हुए ये कंप्लीट स्टडी मटेरियल हम आपके लिए लेकर के आए हैं, जिसमें हम आपको full syllabus notes and most expected MCQs देते हैं, जिसमें से कि एज इट इज क्वेश्चंस exam में बहुत बार पूछे जाते हैं। एंड ये स्टडी मटेरियल आपको इस एग्जाम को क्वालिफाई करने के बाद इंटरव्यू प्रोसेस में भी बहुत मदद करेगा। सो, आपके सामने जो भी सब्जेक्ट की लिस्ट है आप उसको चेक कर सकते हो एंड इसको ज्वाइन करने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स में से किसी भी एक नंबर पर व्हाट्सएप की मदद से कॉन्टैक्ट कर सकते हो। इसके लिए आपको सिर्फ एक ही बार फीस पे करनी है, वो भी सिर्फ फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज एंड इस स्टडी मटेरियल को आप लोग लाइफ टाइम यानी कि उम्र भर यूज कर सकते हो। हंड्रेड परसेंट ये आपको एग्जाम में बहुत अच्छा स्कोर करने में मदद करेगा।
जिसमें आज हम बात करेंगे शिक्षण को प्रभावित करने वाले कुछ कारक, यानी कि Factors Affecting Teaching. अब देखो, एक टीचर है, एक स्टूडेंट है, या फिर एक क्लासरूम है जहाँ पे मल्टीपल स्टूडेंट्स बैठे हुए हैं, ठीक है। कौन-कौन सी वो चीजें हैं जो कि इन टीचर के टीचिंग को इफेक्ट करती है, ठीक है, टीचर के टीचिंग को इफेक्ट करती है। पहला तो वो टीचर के खुद के कुछ फैक्टर्स हो सकते हैं, जैसे कि टीचर को सब्जेक्ट का नॉलेज ही नहीं है, टीचर को पढ़ाने में इंटरेस्ट ही नहीं है, टीचर की हेल्थ इश्यूज चल रहे हैं, कुछ भी हो सकता है। तो ये सारे टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से कुछ फैक्टर्स हो सकते हैं जिससे कि उनकी बच्चों की पढ़ाई में प्रभाव पड़ रहा है। दूसरा, लर्नर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम देखें तो ये हो सकता है कि लर्नर को पढ़ाने में, सॉरी, पढ़ने में इंटरेस्ट ही नहीं है, ठीक है। दूसरा हो सकता है कि लर्नर को, अ, टीचर का पढ़ाने का तरीका पसंद नहीं आ रहा, या फिर तीसरा ये हो सकता है कि लर्नर को जिस लैंग्वेज में टीचर पढ़ा रहे हैं, जिस तरह से एग्जाम्पल्स दे करके टीचर पढ़ा रहे हैं, वो पसंद नहीं है। एंड तीसरा फैक्टर हो सकता है एनवायरमेंट रिलेटेड फैक्टर, जैसे कि जिस जगह पे मान लीजिए ये क्लास चल रही है उधर आसपास बहुत ही ज्यादा शोर है, ठीक है, वहां पे बिल्कुल पीसफुल एनवायरनमेंट नहीं है, या फिर जहाँ पे टीचर ने पढ़ाना है वहां पे उनके पास ब्लैक बोर्ड, वाइट बोर्ड, ये सब चीजें हैं ही नहीं। तो इससे क्या होगा, ये सारे वो कारक होते हैं जिसकी वजह से एक टीचिंग प्रोसेस इफेक्ट करता है, स्टूडेंट्स अच्छे से चीजों को नहीं समझ सकते। इस तरह से क्वेश्चंस एग्जाम में आते हैं, कुछ रियल लाइफ एग्जाम्पल्स आपको बताए जाएंगे एग्जाम में, और आपको बताना है कि ये जो फैक्टर है ये किससे रिलेट करता है, टीचर से, लर्नर से या फिर एनवायरनमेंट से। तो आगे इस वीडियो में मैं आप लोगों को वन बाय वन इन चीजों को डिटेल में डिस्कस, डिस्कस करूंगी। आपको सभी के सभी पॉइंट्स जो है वो नोट करने हैं, एग्जाम में जरूर पूछे जा सकते हैं। तो सबसे पहले हम टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करते हैं। तो पहला फैक्टर हो सकता है educational qualification and subject knowledge, यानी कि शैक्षिक योग्यता और विषय का ज्ञान। अब जैसे कि मैं आप लोगों को यूजीसी नेट पेपर 1 पढ़ा रही हूँ, अगर मान लीजिए मेरी खुद की क्वालिफिकेशन 12th है, ठीक है, साथ ही मुझे पेपर 1 में टीचिंग एप्टीट्यूड और इन चीजों का नॉलेज बिल्कुल भी नहीं है, तो क्या मैं आपको अच्छे से पढ़ा पाऊंगी? नहीं पढ़ा पाऊंगी। ये तो ऐसा रहेगा कि या तो मैं क्रैमिंग करूंगी या फिर मैं कहीं से कॉपी पेस्ट करके एज इट इज स्टेटमेंट्स बोलूंगी। तो ये चीजें बहुत इफेक्ट करती हैं एक अच्छी टीचिंग प्रोसेस को। दूसरा है अवेयरनेस ऑफ लर्नर फैक्टर्स, यानी कि सीखने वाले कारकों के बारे में जागरूकता। अब यहाँ पे ये चीज बहुत इंपॉर्टेंट है। अब जैसे देखो, इसका एक एग्जाम्पल बताती हूँ। जैसे अभी हम, हम लोग आपके लिए न्यू बैच लेकर आए हैं, तो हमें पता है कि न्यू बैच जो भी स्टूडेंट्स ज्वाइन करेंगे वो बिल्कुल बेसिक इंट्रोडक्शन से लेकर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस और एडवांस चीजों तक जाएंगे। तो हम लोग आप लोगों को एक लर्नर के फैक्टर्स को ध्यान में रखते हुए बैच स्टार्ट करते हैं।
वहीं दूसरी तरफ जो अभी सितंबर में एग्जाम होना है तो उन स्टूडेंट्स के लिए हमने थर्टी डेज कोर्स लाया है। क्यों? क्योंकि हमने आपको ध्यान में रखा कि तीस दिन हमारे पास है तो डिटेल में हम चीज़ें नहीं पढ़ा सकते, तो उसमें हम आपको सिर्फ इंपॉर्टेंट चीज़ें एंड सिर्फ रिवीजन करवाएंगे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के थ्रू, तो इस तरह से रहता है। तो एक अच्छा टीचर वो होता है जो कि लर्नर के फैक्टर से अवेयर हो, उनको पता हो कि किस तरह से किस सिचुएशन में एक लर्नर को पढ़ाया जा सकता है, right. So students, I hope ये जो रियल लाइफ एग्जांपल्स मैं आपको दे रही हूँ इनकी हेल्प से आप लोग और अच्छे से चीज़ों को समझ रहे हो और याद रख पाओगे। नेक्स्ट है एक्सपीरियंस ऑफ द टीचर। अब ये चीज़ ज़्यादा मैटर नहीं करती, बस ये रहता है थोड़ा सा कि जो टीचर फर्स्ट टाइम अगर पढ़ा रहे हो तो वो थोड़ा सा कंफ्यूज रहते हैं, थोड़ा सा उनको कॉन्सेप्ट क्लियर करने में, रियल लाइफ एग्जाम्पल्स प्रेजेंट करने में दिक्कत रहती है। बाकी इसका कोई इशू नहीं होता, नॉलेज चाहे जितना मर्जी हो बट फिर भी कहीं ना कहीं एक्सपीरियंस काउंट होता ही है। नेक्स्ट है पेरेंटल एक्सपेक्टेशंस, यानी कि माता पिता की अपेक्षाएं। नेक्स्ट है टीचिंग स्किल्स। एक टीचर में टीचिंग स्किल्स होनी चाहिए। अब टीचिंग स्किल्स में यहाँ पे जब हम बात करते हैं तो सबसे पहले यही बात आती है कि कैसे एक टीचर अपने स्टूडेंट के सामने अपनी बात प्रेजेंट करता है। अपनी बात को प्रेजेंट करने का तरीका इज कॉल्ड टीचिंग स्किल्स। अब जैसे मुझे नॉलेज मान लीजिए बहुत है, मेरी क्वालिफिकेशन भी ठीक है, यूजीसी नेट पढ़ा सकती हूँ मैं, लेकिन मेरी टीचिंग स्किल्स नहीं है, मुझे नहीं आ रहा कि मैं कैसे अपनी बात बच्चों के सामने रखूं, कैसे रियल लाइफ एग्जांपल्स जनरेट करूं, तो ये फैक्टर बहुत इंपॉर्टेंट होता है जो कि एक टीचिंग को खराब कर सकता है। Methods of teaching, methods of teaching में बहुत से मेथड्स होते हैं, तो यहाँ पे ऐसा नहीं होता कि एक टीचर को हमेशा जिंदगी भर एक ही मेथड यूज करके स्टूडेंट्स तक नॉलेज अपना शेयर करना है, ठीक है। वो डिपेंड करता है स्टूडेंट पे, वो डिपेंड करता है लर्नर पे कि वो किस मेथड से सीखना चाहते हैं। अब जैसे मैं आप लोगों को ऑनलाइन पढ़ा रही हूँ, ठीक है, तो हो सकता है कि ये मेथड आपको पसंद ना आ रहा हो, आप में से बहुत से बच्चे ऐसे होंगे जो कि ऑफलाइन टीचिंग पसंद, ऑफलाइन लर्निंग पसंद करते होंगे, ठीक है। ये हो सकता है कि बहुत से स्टूडेंट्स ऐसे होंगे जो कि थ्योरी और डिटेल में पढ़ना पसंद नहीं करते, वो लोग सिर्फ प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस या फिर अगर हम बोलें तो एमसीक्यूज की हेल्प से पढ़ना शुरू पसंद करते हैं। तो ये हो सकते हैं मेथड्स ऑफ टीचिंग। तो एक टीचर को समय-समय पे अपने टीचिंग मेथड्स को, अपने टीचिंग स्टाइल्स को चेंज करना चाहिए ताकि उस बैच में, उस क्लासरूम में जितने भी स्टूडेंट्स हैं किसी को भी प्रॉब्लम ना हो, सब अपने लेवल पे चीज को पसंद कर सकें। नेक्स्ट है फ्रेंडलीनेस एंड अप्रोचेबिलिटी, कि बच्चों के साथ एक फ्रेंडलीनेस होनी चाहिए कि अच्छे से, अगर ये स्पेशली ऑफलाइन बैचेस में काम करता है कि हम एक दोस्त की तरह आपको पढ़ाएं एंड हमारी अप्रोच भी आप पे होनी चाहिए। ऐसा नहीं है कि दोस्ती दोस्ती में ही हम रिस्पेक्ट अपनी खो बैठे या फिर हम जो पढ़ाना चाहते हैं, जिस काम के लिए हम यहाँ पे आए हैं वो हम पूरा ना करें। तो फ्रेंडलीनेस के साथ साथ अप्रोचेबिलिटी यानी कि पहुंच होना भी बहुत ज़रूरी है कि हम कैसे स्टूडेंट्स के साथ दोस्ती भी रखें, उनको थोड़ा डरा के भी रखें, उनको ये चीज़ पे भी रखें कि यस हम टीचर ही हैं और जो हम कहेंगे वो आपको करना ही पड़ेगा।
नेक्स्ट है पर्सनैलिटी एंड बिहेवियर। सो एक टीचर का पर्सनैलिटी, उनका बिहेवियर, उनका बात करने का तरीका, उनकी अपनी बात को प्रेजेंट करने का तरीका, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है। अब आप बोलोगे कि हमें तो पढ़ने से मतलब है, टीचर के पर्सनल बिहेवियर और इन चीजों से हमें क्या मतलब। तो देखो, अब अगर एक कोई टीचर आपके सामने आ जाए, वो बहुत ही सुस्ती में है, वो बहुत ही स्लो मोशन में पढ़ा रहे हैं कि नहीं मेरा मन नहीं है, मेरी तबीयत ठीक नहीं है, मैं नहीं पढ़ाना चाहती, जबरदस्ती लाया है, तो स्टूडेंट्स भी एक्टिव नहीं रह पाएंगे। वहीं अगर एक टीचर बहुत ही ज्यादा एक्टिव है तो उसका इंटरेस्ट और उसका जो एक स्ट्रेंथ है वो देख करके स्टूडेंट्स या लर्नर्स भी खुद एक्टिवेट हो जाते हैं कि नहीं हमें भी पढ़ना है। एंड बिहेवियर यहाँ पे क्यों इंपॉर्टेंट है, मान लीजिए एक टीचर है जो कि बहुत ही एक शांत बिहेवियर के लोग होते हैं ना कि हाँ आराम से पढ़ाएंगे, आप मुझसे जितनी बार मर्जी बार क्वेश्चंस पूछो हम आपको आंसर देंगे, इस तरह से कूल एंड काम बिहेवियर वाले जो टीचर्स होते हैं वो बहुत अच्छे रहते हैं स्टूडेंट्स के लिए। वहीं अगर कोई टीचर है जिसको एकदम से गुस्सा आ जाएगा कि अभी तो मैंने आपको ये टॉपिक करवाया, आप फिर पूछ रहे हो, फिर मुझे रिपीट करने को बोल रहे हो, तो ये बिहेवियर अच्छा नहीं होता। तो इसीलिए एक टीचर की पर्सनैलिटी और उनका बिहेवियर अच्छा होना, स्मूथ होना बहुत जरूरी है। ठीक है, नेक्स्ट है डिसिप्लिन। यस, अगर पता है हमारी छह बजे क्लास है तो एज इट इज आपको छह बजे हमारी वीडियो मिलनी ही चाहिए। ऐसा नहीं है कि छह बजे स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं, मेरी वीडियो सात बजे आठ बजे मैं अपलोड कर रही हूँ, ऐसा नहीं होना चाहिए। डिसिप्लिन जरूरी है। अगर आप लोग भी जब बाद में टीचर बनोगे, टीचिंग में जाओगे, तो आप लोगों को भी ये सारी चीजें ध्यान में रखनी है अगर आप एक अच्छा टीचर बनना चाहते हो। नेक्स्ट है इकोनॉमिक फैक्टर्स की आर्थिक कारक क्या हो सकते हैं एक टीचर के, वो भी इंपॉर्टेंट होता है। अब स्टूडेंट्स यहाँ पे देखो आपके सामने कुछ पॉइंट्स जो मैंने डिस्कस किए, ये पॉइंट्स टोटल सॉरी ये टेन पॉइंट्स हैं, नाइन और ये टेन, ठीक है, टोटल टेन पॉइंट्स हैं। अब आपको क्या करना है, पहले तो ये पॉइंट्स याद रखने हैं, दूसरा इसके साथ जो मैंने आपको रियल लाइफ एग्जाम्पल के थ्रू चीजें बताई हैं आपको उनको भी याद रखना है। क्यों याद रखना है, क्योंकि होता क्या है एग्जाम में आपको रियल लाइफ एग्जाम्पल दिया होगा एंड आपको बोला जाएगा कि टीचिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन सा फैक्टर यहाँ पे यूज होता है। नेक्स्ट है लर्नर की अगर बात करें सो लर्नर यानी कि एक स्टूडेंट का मेच्योरिटी, उसकी एज, मोटिवेशन, प्रीवियस लर्निंग यानी कि पहले से उस टॉपिक के बारे में कितना नॉलेज है वो इंपॉर्टेंट होता है, कितना इंटेलिजेंट है स्टूडेंट, उनका मेंटल हेल्थ, अगर मतलब कई भी लोग बच्चे बीमार रहते हैं तो वो नई चीजें समझ सकते, किसी की मेंटल हेल्थ ठीक है तो वो जल्दी से चीजें समझेगा। Physical need, diet and nutrition, attention and interest, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। जो अटेंशन और इंटरेस्ट के साथ पढ़ता है वो लर्नर हमेशा सक्सेसफुल होता है। अभी जैसे अगर आप लोग वीडियो अच्छे से नहीं देख रहे हो, बस नोट करने पे ध्यान दिया है, सामने टीवी लगा रखा है, मोबाइल चला रखा है, तो मतलब आप लोग ध्यान नहीं दे रहे हो, आप अभी पढ़ोगे रात तक ये टॉपिक भूल जाओगे। ऐसा नहीं होना चाहिए। अभी आप लोग क्यों इस लेवल पे हो कि आप अपने आप को एक टीचर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख रहे हो, एक लर्नर के पॉइंट ऑफ व्यू से भी देख रहे हो, ठीक है। तो दोनों चीजों को आपको ध्यान में रखना है, ये समय ऐसा है।
नेक्स्ट है गोल सेटिंग। आपको अपना गोल लेकर के चलना है कि आज रात तक हम ये टॉपिक कंप्लीट करना है, वन मंथ में हमें ये टॉपिक, ये यूनिट्स कंप्लीट करनी है। Levels of aspiration and factors affecting teaching related to the learners. So ये सारी चीजें हैं जो कि एक लर्नर के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। यानी कि एज की अगर हम बात करें, मान लीजिए कोई दस साल का बच्चा है, उसको मैं यूजीसी नेट में पढ़ाने लग गई, रिसर्च एप्टीट्यूड पढ़ाने लग गई, तो क्या वो समझेगा? नहीं समझेगा। तो ये फैक्टर्स होते हैं जो कि एक लर्नर को इफेक्ट करते हैं, ठीक है। मेच्योरिटी, अगर स्टूडेंट मेच्योर है वो समझता है कि उसके लिए क्या अच्छा है, क्या गलत है, क्या इंपॉर्टेंट है, क्या नहीं है, ये सब चीजें होती है। नेक्स्ट है सपोर्ट मटेरियल, यानी कि सहायक सामग्री। कौन कौन सी चीजें एक टीचर को अच्छी टीचिंग में, एक अच्छी टीचिंग में हेल्प करती है ताकि वो अपनी बात स्टूडेंट्स तक पहुंचा सके, उसको बोला जाता है सहायक सामग्री। जैसे कि अभी मैं आपको पढ़ा रही हूँ तो मेरा लैपटॉप एक सहायक सामग्री है, मेरा पेन टैब एक सहायक सामग्री है, इंटरनेट एक सहायक सामग्री है, और हम बोल सकते हैं कि जो भी सॉफ्टवेयर्स मैं यूज करती हूँ, ठीक है, जैसे ऑडियो है, यहाँ पे वीडियोस चलो हम यूज नहीं कर रहे, online tutorial, open journals, online test, ये सारे टीचिंग एड्स है, इसको हम सपोर्ट मटेरियल बोलते हैं। It increases the effectiveness of teaching learning process and makes achievement of learning easier. ठीक है, सो ये चीजें बहुत हेल्प करती हैं। अगर मेरे पास ये सब नहीं होता, मान लीजिए मेरे पास लैपटॉप है बट मेरे पास इंटरनेट नहीं है, तो क्या ये सपोर्ट मटेरियल किसी काम का था? नहीं था। ठीक है, सो एक सपोर्ट मटेरियल दूसरे पे हमेशा डिपेंडेंट होता है। नेक्स्ट बात करते हैं टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप की। यहाँ से भी एक क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि कैसा रिलेशन होना चाहिए। गुड सपोर्ट, दोनों को एक दूसरे का सपोर्ट करना है। टीचर एक स्टूडेंट को सपोर्ट करे कि हाँ आज आप होमवर्क नहीं कर पा रहे हो, आपको कौन सी चीज समझ नहीं आ रही, मैं एक दो तीन हर बार आपको समझाऊंगी। स्टूडेंट को ये सपोर्ट करना चाहिए कि कई बार टीचर कुछ चीज़ मिस कर जाते हैं या कुछ भी गलत हो जाता है, पढ़ाते पढ़ाते कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग हो जाती है, तो वहां पे स्टूडेंट को एकदम से हल्ला नहीं कर देना चाहिए, उनको पेशेंस के साथ सपोर्ट करना चाहिए। नेक्स्ट है authority as as a non parental adult. So parent non parental adult की अथॉरिटी होती है एक टीचर के पास, तो उस चीज को भी ध्यान में रखना चाहिए। Self discovery to adjust in social environment. So इनका ये होना चाहिए कि हमें सामाजिक वातावरण में एक दूसरे का सहयोग करके दोनों को वहां पे अच्छे से रहना है। स्कूल में भी यही होता है ना, टीचर स्टूडेंट अगर अच्छे से रहेंगे तो ही अच्छी टीचिंग अच्छी लर्निंग हो पाएगी। आपस में वो लड़ते झगड़ते रहेंगे कि आज टीचर ने कंप्लेंट कर दी, आज बच्चों ने कंप्लेंट कर दी, तो वो पूरा एनवायरनमेंट जो है खराब रहता है, उसमें सबसे ज्यादा इफेक्ट पड़ता है टीचिंग लर्निंग में। Positive relationship works well in developing students. ठीक है, हिंदी में आप देख सकते हो, सिंपल लैंग्वेजेस में है। Develops a proper learning structure for positive outcomes. ठीक है, प्रॉपर लर्निंग स्ट्रक्चर होना चाहिए, जैसे हमने बना रखा है कि हमें एक यूनिट आपको आ, कम से कम 15 लेक्चर्स में कंप्लीट करवानी है, उसके बाद फिर हम previous year questions and MCQs पे जाएंगे। तो ये एक लर्निंग स्ट्रक्चर हमने बना रखा है कि किस तरह से हम नेक्स्ट एग्जाम तक आपके पेपर वन की टेन यूनिट्स कवर करवाएंगे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है अगर आपका एक पॉजिटिव आउटकम आपको दिखाना है।
सो, ये क्वेश्चन एग्जाम में आ सकता है, जैसे कि फाइव स्टेटमेंट्स है, मान लीजिए ये as it is statements exam में आ गई, आपको बताना है कि टीचर स्टूडेंट रिलेशनशिप के पॉइंट ऑफ व्यू से कौन कौन से स्टेटमेंट्स ट्रू है, कौन कौन सी स्टेटमेंट्स फॉल्स हैं, right. So I hope students यहाँ पे यहाँ तक जो भी चीजें हैं ये आप अच्छे से समझ चुके हो। अब आती है इंस्टीट्यूशनल फैसिलिटीज, जैसे कि इंस्टीट्यूशन में आपको classroom, labs, audio video presentation room, seminar, library, ठीक है, ये सब चीजें अगर प्रोवाइड करवाई जाती है तो टीचिंग और बेहतरीन होती है। नहीं अगर बोलते हैं खुले में क्लास लगाओ तो वहां पे तो गाड़ियों का शोर, इसका शोर, वो नहीं हो सकता। तो ये चीजें हैं, आपने इनको बस याद रखना है। टीचर एडमिनिस्ट्रेशन रिलेशनशिप यानी कि शिक्षक और प्रशासन का संबंध कैसा होना चाहिए, उसमें प्रोफेशनलिज्म पे ध्यान दिया जाता है कि एक टीचर प्रोफेशनल होना चाहिए, चाहे फिर एडमिनिस्ट्रेशन में उसके खुद के फैमिली से कोई हो, तो वो अगर जितना प्रोफेशनल रहेगा उतने अच्छे से टीचिंग हो सकती है, उतने एक्टिव और उतने हर चीज अच्छे से हो सकती है, ठीक है। Thereby affecting the teaching learning process to achieve goals of education and ensure optimal functioning, better coordin-, uh, cordial relation between teacher and administration is must. तो अच्छी एजुकेशन, अच्छे अपने गोल्स को पूरा करने के लिए ये रिलेशनशिप बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। सो, ये थी स्टूडेंट्स आज की वीडियो जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है, जो भी मैंने आपको पढ़ाया है वो आपको बहुत पसंद आया है, कोई डाउट है तो भी आप मुझे कमेंट करके सक-, कर सकते हो। अगर वीडियो पसंद आई है तो भी कमेंट कीजिए। डेली शाम को छह बजे मैं आप सभी के लिए इसी तरह के लेक्चर्स लेकर आऊंगी, बिल्कुल फ्री लेक्चर्स है। आप चाहो तो इसको हमारी ऐप जो कि Global Online App है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस ऐप में जाकर के भी आप इन लेक्चर्स को देख सकते हो। So thank you so much for watching this video and I wish you all the best.